तुर्की के एक शहर में खेट से भागी कुछ भेड बक्रियों ने आतंकी हमले जैसी हलचल मचा दी खेट से भागने के बाद इन जानवरों ने गार्ड्स का पीछा भी किया सोशल मीडिया में एक CCTV फुटेज वायराल हो रहा है जिसमें एक बक्री एक भेड और भेड के तीन बच्चों ने तुर्की के नेवसेहिर हॉल में खौप पैदा कर दिया है ये भेड बक्री किसान हसन उन्गुलन के थे और एक राब पहले ही अपने खेट से शहर की और भागे थे वीडियो में देख सकते हैं कि दो गार्ड्स हॉल के अंदर जाने के लिए सीडिया चड़ रहे थे तब ही ये जानवर इनके पीछे पड़ गए दोनों गार्ड्स भवन के अंदर गुस गए और इन पांचों जानवरों को सड़क पर छोड़ दिया इसके बाद एक शक्स कार की पार्किंग की तरफ आया तो भेड ने उस पर भी हमला किया लेकिन शक्स ने किस तरह खुद को बचा लिया और कार के पीछे खुद को छुपा लिया ये जानवर काफी देर तक ऐसे ही आतंग मचाते रहे ये जानवर सिटी हॉल में गुसने वाले हर शक्स के पीछे पढ़ने लगे सोशल मीडिया पर ये वीडियो काफी तेजी से वाईरल हो रहा है और अब तक इस वीडियो को 10 लाग से ज्यादा लोग देख चुके हैं तुर्की के नेव सहिर शहर के स्थाने अधिकारी ने इस वीडियो को सोशल मीडिया पर शेयर किया था ये जानवर हसन उन बुलन किसान के हैं हसन ने अपने खेतों से जानवरों के गायव होने के बाद इनके लापता होने की शिकायत दर्ज कराई थी हसन ने मेडिया को बताया कि मैं लंबे समय तक अपने जानवरों को ढूंता रहा लेकिन वो मुझे नहीं मिले इसके बाद मैं नेवजहिल शहर गया ताकी अपने गुन जानवरों की शिकायथ दर्ज करा सकूं मुझे पता चला कि अधिकारियों ने मेरे जानवरों को एक तलाप के पास सुरक्षित रखा है और अधिकारियों ने बाद में मेरे जानवर मुझे लोटा दिये